Hello my dear students, welcome to IFAS. This is Chandan and uh, now I am here with the third question of our series, question of the day. इससे पहले जो दो क्वेश्चन आपके सामने रखा हमने, उस पर आपने बहुत अच्छा रिस्पॉन्ड किया। बहुत सारे लोगों ने अपने पॉइंट ऑफ व्यू बताए कि स्टेटमेंट है अगर तो वो ट्रू है तो क्यों ट्रू है, फॉल्स है तो क्यों है। इस तरह सीखते रहिए और ट्राई करते रहिए। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं कि हमारा क्या है इस सीरीज का। एक स्टेटमेंट है और हमें बताना है कि ये स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है। अगर ट्रू है तो उसका प्रिसाइज सा रीजन देना है और अगर फॉल्स है तो काउंटर एग्जाम्पल। तो स्टेटमेंट क्या है हमारा? If G be a group and H, K, L and M be the subgroup of G such that H is normal in K, K is normal in L, L is normal in M and M is normal in G, then H is normal in G or not. ये हमारा क्वेश्चन है कि H अगर G में नॉर्मल होगा तो फिर ऑब्वियसली स्टेटमेंट ट्रू हो जाएगा, तो उसका रीजन क्या है, और अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर काउंटर एग्जांपल क्या होगा। क्वेश्चन एक बार फिर से मैं पढ़ दे रहा हूं। जो स्टेटमेंट है हमारा कि G कोई भी ग्रुप है, ठीक है, फिर H, K, L, M ये चार सब ग्रुप है G के, कुछ इस तरह से कि H K में नॉर्मल है, K L में नॉर्मल है, L M में नॉर्मल है और M G में नॉर्मल है। तो हमें बताना है कि क्या H G में नॉर्मल होगा, मतलब H का K में नॉर्मल होना, K का L में नॉर्मल होना, L का M में नॉर्मल होना और M का G में नॉर्मल होना, इस बात को इंप्लाई करता है क्या कि H G में नॉर्मल हो जाएगा। सब ग्रुप तो है ही है, नॉर्मल सब ग्रुप बनेगा क्या, मतलब इस कंडीशन के आ जाने से क्या H नॉर्मल सब ग्रुप हो जाएगा G का, ये हमें बताना है। तो फिर ट्राई करिए इसको और बताइए, आप रिस्पॉन्ड करिए कि हाँ अगर ये स्टेटमेंट ट्रू है तो क्यों ट्रू है और अगर फॉल्स है तो काउंटर एग्जाम्पल क्या होगा। Okay, thank you.